हेलो दोस्तों, मैं संजय मिश्रा आपका स्वागत करता हूं CryptoInsiderTA चैनल पे। दोस्तों पिछले 24 आवर्स से मार्केट जो है कंटिन्यूसली डिक्लाइन हुआ है एंड uh, यहाँ पे जो एक स्पेशल जो हमारा लेवल है वो अभी भी मेंटेन हुआ है, कहीं ना कहीं बाउंस बैक देखने को मिल रहा है। बट अल्टीमेटली क्या हो सकता है, वीकली क्लोजर जो मिला है उसके ऊपर हमें क्या देखने को मिल सकता है आने वाले डेज में, मंथली क्लोजर आज है, इसका इंपैक्ट क्या हो सकता है, मार्च में कैसा प्राइस मोमेंटम रह सकता है, इन सब के ऊपर क्विकली डिस्कस करेंगे। तो जाने के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा दोस्तों। एंड अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लो, बेल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर दो, क्योंकि मैं डेली लाता हूँ ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो। तो दोस्तों इससे पहले मैं आज का टेक्निकल एनालिसिस शुरू करूँ, हर रोज की तरह छोटा सा डिस्क्लेमर करना चाहूँगा। मैं संजय मिश्रा या मेरा चैनल CryptoInsiderTA कभी भी आपको डायरेक्टली इनडायरेक्टली सामने से कॉन्टैक्ट नहीं करेगा। अगर कोई पर्सन मेरे नाम या मेरे चैनल के नाम से आपको कॉन्टैक्ट करता है, किसी प्रकार के लेन देन की बात करता है, तो उस पर्सन को सीधा सीधा ब्लॉक कीजिए, इग्नोर कीजिए या फिर स्पैम रिपोर्ट कीजिए, क्योंकि वो पर्सन आपके साथ ठगी कर सकता है। दोस्तों याद रखना, crypto market में अपने आपको सेफ रखोगे तभी अर्निंग का मजा ले पाओगे। एंड गाइस इसके अलावा आप अगर मुझसे कॉन्टैक्ट करना चाहते हो या मेरे जितने भी ऑफिशियल सोशल हैंडल है उन सबको फॉलो करना चाहते हो, डिटेल जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। ज़्यादा डिटेल के लिए आप मेरे वेबसाइट CryptoInsiderta.com को विजिट कर सकते हो। दोस्तों याद रखना, मैं कोई फाइनेंशियल एडवाइजर नहीं हूँ और इस चैनल पर विदाउट एक्सपीरियंस या विदाउट लर्निंग में कभी भी आपको ट्रेडिंग करने की सलाह नहीं देता हूँ। अगर फिर भी आप ट्रेडिंग करते हो तो ज़रूर अपना रिस्क रिवार्ड मेंटेन कीजिए एंड इन्वेस्टमेंट करने से पहले भी ज़रूर अपने रिस्क रिवार्ड को समझिए। और ज़रूर आप अगर मेरे साथ सीखना चाहते हो तो academy dot CryptoInsiderta dot com पे विजिट कर सकते हो। वहाँ पे बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस पे आपको जो है लाइफ टाइम एक्सेस के साथ सेकंड बैच में इनरोलमेंट मिल रहा है। ज़्यादा डिटेल के लिए आप academy dot CryptoInsiderta dot com के कोर्सेज के अंदर सेकंड बैच में विजिट कीजिए। तो दोस्तों अब बिना देरी के शुरू करते हैं आज का टेक्निकल एनालिसिस। और सबसे पहले देखेंगे हर रोज की तरह bitcoin का चार्ट। bitcoin का चार्ट कल के दिन अल्टीमेटली रेड कैंडल क्लोज हुआ। कहाँ पे गया? हमने एक्सपेक्ट किया था कि यहाँ नीचे जा सकता है, वैसा ही कुछ देखने को मिला। लोएस्ट थर्टी सेवन थाउजेंड तक गया, क्लोजर हमें thirty seven thousand seven hundred के आसपास देखने को मिला। फ्यूचर के चार्ट की बात करूंगा मैं, फ्यूचर के चार्ट पे हमें डेफिनेटली कोई भी सी एम ई का गैप देखने को नहीं मिला है अभी तक। एंड डेफिनेटली जिस हिसाब से हम डिक्लाइनेशन मोड में अभी भी सी एम ई चार्ट पे दिख रहे हैं, it seems कि देखो यहाँ से रिवर्सल भी मिल सकता है, यहाँ से एक हफ्ता अगर नीचे जाता तो प्राइस सेक्शन में और इम्पैक्ट होता हुआ दिख सकता। तो अभी जो वीकली क्लोजर हुआ उसके बाद जो अभी मंडे का ओपनिंग हुआ कैंडल, वो क्या कहता है इसके ऊपर डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले मैं बात करूंगा स्पॉट चार्ट पे वीकली कैंडल के क्लोजर की। एंड यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि हम इवेंचुअली काफ़ी नीचे चले गए थे इस हंड्रेड ई एम ए लाइन के, लेकिन अल्टीमेटली क्योंकि ये सपोर्ट जोन है हमें बाउंस बैक देखने को मिला। लेकिन इवन दो हम चले गए थे forty thousand three hundred dollar test करने के लिए, फिर भी हमारा क्लोजर कहाँ पे मिला वो मैटर करता है, और वो मिला thirty seven thousand seven hundred के आसपास, जो कि पिछले वीक के कंपैरिजन में और रेड कैंडल है। एंड डेफिनेटली यहाँ पे आपको दिखेगा काफ़ी हद तक कुछ ऐसा मोमेंटम में है, यहाँ से जरूर साइडवेज एक्शन लेते हुए अपसाइड जाता हुआ दिख रहा है मोमेंटम। एंड स्टोकास्टिक RSI भी ट्वेंटी के आसपास स्ट्रगल कर रहा है। डेफिनेटली इस वीक के क्लोजर के बाद या तो हम इससे बाहर आ जाएंगे या तो हम यहाँ से रिजेक्ट हो जाएंगे। तो दोनों सिनेरियो में ये वीक जो है डिसाइड करेगा कि मार्च का मंथ में हमें अल्टीमेटली प्राइस एक्शन क्या हो सकता है। अगर यहाँ से डिक्लिनेशन में देखने को मिलता है तो मार्च का मंथ भी हमें इसी रेंज में 36 से लेके फोर्टी थाउजेंड के बीच में ही देखने को मिलेगा क्लोजर। लेकिन अगर हम ये रेंज क्लोज कर लेते हैं ऊपर अगले एक वीक के अंदर अंदर, there is a huge potential chance कि मार्च में हम अगेन से रिट्रेस करें टुवर्ड्स एटलीस्ट फिफ्टी थाउजेंड के टूवर्ड्स। एंड डेफिनेटली इन सब के ऊपर डिस्कस करेंगे। लेकिन uh, फिलहाल जो है यहाँ पे हमें सबसे ज़्यादा मेजर रेजिस्टेंस मिलेगा forty four thousand, forty five thousand का लेवल। ओवरऑल आप देखोगे तो red line and green line में डिफरेंस बढ़ रहा है। मोमेंटम वाइज भी हम वीकली चार्ट पे कुछ खास नहीं दिखा रहे हैं और ये मोमेंटम जो है लगभग लगभग नवंबर के एंड से बना हुआ है चार्ट पे। एंड डेफिनेटली यहाँ पे साइडवेज एक्शन काफ़ी लंबा चल गया है। अब यहाँ से जरूर एक्सपेक्टेशन है कि मार्केट में वॉलेटिलिटी हमें वीकली चार्ट पे देखने को मिले कुछ इस तरीके का। और अगर इस सिनेरियो में हमारा ग्रीन लाइन ऊपर जाता है तो definitely it will be huge sign for bullishness on the bitcoin chart. Definitely यहाँ पे बात करूंगा, वीकली चार्ट क्लोजर होने के बाद हमें हायर लो मेंटेन करता हुआ दिखा, हमें 40 के अबव क्लोजर मिला। डेफिनेटली हम काफ़ी ऊपर चले गए थे लेकिन क्लोजर मैटर करता है, क्लोजर हमें मिला 40 के ठीक ऊपर और ये होता है सपोर्ट जोन। डेफिनेटली इस हिसाब से क्या हो सकता है उसकी बात कर लेते हैं। वीकली चार्ट पे इट सीम्स कि अगला एक दो वीक भी साइडवेज एक्शन में अगर हम ऊपर भी जाते हैं तो भी एक दो वीक हमें लगेगा टाइम रिकवरी में, यहाँ से इस रेंज के बाहर निकलने में हो सकता है पूरा महीना लग जाए। लेकिन वीकली चार्ट पे ये चीज़ें हैं, वीकली चार्ट पे जब चीज़ें ऐसा कुछ मोमेंटम आएगा तो प्राइस में बहुत तेज़ी से सर्ज होता हुआ दिखेगा। लेकिन इस सपोर्ट लाइन को हमें ब्रेक नहीं करना क्लोजर के वक्त। तो डेफिनेटली अभी जिस लेवल पे हैं कुछ उसी लेवल पे हम मई के आसपास भी बने हुए थे, लेकिन उस टाइम में हमारा फिफ्टी वन ई एम ए जो था सपोर्ट लाइन दे रहा था और अभी फिलहाल hundred E M A line, fifty one E M A and twenty one E M A दोनों एक जगह पे बने हुए हैं। तो ये भी इंटरेस्टिंग फैक्ट है क्योंकि जब हम ऊपर जा रहे हैं तो बार बार हमें इसीलिए रिजेक्शन देखने को मिल रहा है क्योंकि दोनों ई एम ए लाइन हमें वीकली चार्ट पे रेजिस्टेंस दे रहा है। ओवरऑल आप देखोगे तो डेफिनेटली यहाँ पे मंथली चार्ट भी आज के दिन क्लोजर होने वाला है। एंड इंटरेस्टिंग फिगर ये है कि हम 21 EMA का सपोर्ट ले रहे हैं मंथली चार्ट पे, एंड 21 EMA के सपोर्ट के ऊपर जब तक मंथली के चार्ट पे रहे हैं हम, there is a huge chance कि हम हमेशा स्पाइक ऊपर दिखाएं। पास्ट में भी कई बार हमने इस लाइन को टेस्ट किया, 2013 में भी टेस्ट किया था एंड उसके बाद काफ़ी तेज़ स्पाइक देखने को मिला। ऑल्दो हम उस साइकिल से डेविएट हो चुके हैं, हमें मई के आसपास टेस्ट करते हुए नहीं दिखा था 21 EMA। और वहीं पे अगर मैं बात करूँ 2013 में तो ऐसा कुछ देखने को मिला था पास्ट में पीछे मुड़ के अगर देखते हो तो, लेकिन यहाँ पे अब जरूर जो है पिछले दो वीक से दो मंथ से हम इसी जोन के आसपास क्लोजर ले रहे हैं। तो मंथली क्लोजर आज के दिन का कैंडल जिस जगह पे हम हमें अभी बने हुए हैं एटलीस्ट इससे ऊपर क्लोजर ले तो बेटर माना जाएगा। अगर इसके नीचे क्लोजर लेते हैं तो वो वाकई bitcoin को अगले एक दो महीने और जो है ख़राब स्थिति में डाल सकता है, इस चीज़ को मान के चलना है आपको। लेकिन फिलहाल क्योंकि हम बाउंड्री लेवल पे हैं, बाउंड्री लेवल पे ऐसे मोमेंटम आते हैं, विक्स आते हैं ड्यू टू पैनिक सिचुएशंस, तो उससे भी हमें घबराना नहीं है। अल्टीमेटली जो साइकिल का पार्ट होता है चीज़ें वो हमें जरूर मोमेंटम देखने को मिलता है। तो अभी फिलहाल मंथली चार्ट उतना अच्छा नहीं है, डेफिनेटली हम बाउंड्री लाइन पे, वीकली चार्ट पे we are still bouncing towards forty four thousand and यहाँ पे अब डेली बेसिस पे क्या हो सकता है इस पूरे वीक, इसके इसके ऊपर डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं कि क्या हुआ पिछले 24 आवर्स में। पिछले 24 आवर्स में वापस से 21 ईएमए रिटेस्ट हुआ, फेल हुआ। अल्टीमेटली रेड कैंडल काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से आ, आपको रिट्रेस करता हुआ दिखा। इस सपोर्ट जोन को जो मैंने ड्रॉ किया था कि यहाँ तक जा सकता है प्राइस एक्शन, वो हुआ। इनफैक्ट उसके नीचे भी गया, लेकिन क्लोजर हमें उसी के आसपास देखने को मिला। तो अब यहाँ पे क्या हो सकता है उसके ऊपर डिस्कस कर लेते हैं। वन डे के चार्ट पे आप देखोगे अभी भी हायर लो और हायर हाई मेंटेन कर रहे हैं RSI पे। डेफिनेटली जो अभी डिक्लिनेशन जोन में बना हुआ है फिफ्टी जो हमारा EMA लाइन है RSI का, तो इसके ऊपर जाना, क्रॉस ओवर करना बहुत ज़रूरी है to show real bullish action in short term as well. But one hour के चार्ट पे जल्दी से देख लेते हैं क्या हो रहा है। अभी कंटिन्यूसली आपको दिख रहा है कि यहाँ पे हमने काफ़ी अच्छा सर्ज लिया था फ्राइडे के आसपास, एंड उसके बाद मैंने आपको कहा था 200 EMA लाइन को अगर हम सपोर्ट को कंटिन्यूसली पास करते हैं तो डेफिनेटली आने वाले डेज में हम आ, आने वाले जो आवर्स है उसमें हम ऊपर की तरफ प्राइस एक्शन देख सकते हैं। वैसा कुछ हुआ, लेकिन forty thousand three hundred dollar से जो रिजेक्शन मिला उसके बाद हम continuously two hundred E M A line, hundred E M A line, fifty one E M A, ये सब लाइनें जो थी एक साथ एक जगह पे थी और वो हमें रिजेक्शन दिया। फाइनली क्लियर कट रिजेक्शन हमें रात के लगभग डेढ़ बजे के राउंड में कल के दिन देखने को मिला। उससे पहले हम जरूर thirty eight thousand nine hundred twenty five dollar के आसपास ओवर कर रहे थे, लेकिन ये रिजेक्शन पॉइंट ने हमें वापस से उसी जोन में पहुंचा दिया है जहां पे हम उठ के आए थे ऑलमोस्ट। और ये सपोर्ट जोन है, डेफिनेटली इस सपोर्ट जोन से हमें बाउंस देखने को मिला। ट्वेंटी वन ई में आने वाले आवर्स में कैसे बिहेव करता है, यानी कि thirty eight thousand two hundred से थ्री हंड्रेड का लेवल कैसे बिहेव करता है वो डिसाइड करेगा कि हम ऊपर जा रहे हैं या फिर आज के दिन नीचे जा रहे हैं। डेफिनेटली इंटरेस्टिंग होगा अगर ये हम ऊपर ब्रेक करते हैं तो भी देखना इंटरेस्टिंग होगा कि इवनिंग के वक्त में इवनिंग के वक्त में कैसे बिहेव करता है। स्पेशली यूक्रेन और रशिया का जो भी प्रोग्रेसिव जो मौत टू मौत वार है उसमें भी जो चीज़ें देखने को मिल रही है वो अभी संकेत नहीं दे रहा कि अभी इमीडिएटली ख़त्म होने वाला। ऑल दो बातचीत चल रही है, बट अगर इसमें कोई भी पॉजिटिव चीज़ें आती है बातचीत को लेके तो डेफिनेटली मार्केट पॉजिटिव बिहेव करेगा। अदरवाइज हो सकता है आज इवनिंग का आवर्स यूएस मार्केट में हमें डिक्लिनेशन देखने को मिलेगा, स्पेशली जो S and P five hundred two hundred E M A line को ऑलमोस्ट टच करने वाला है। तो ये लेवल टेस्ट होने के बाद देर इज ए पॉसिबिलिटीज कि हम रिजेक्ट हो तो उसका जो है पैनिक सिचुएशन हमें बाकी के मार्केट में दिख सकता है। ऑल दो ऑल दो यहाँ पे bitcoin जिस लेवल पे है वन आवर के चार्ट पर अगर मैं क्लियर कर देखूँ तो अगले जो कम से कम पाँच छः घंटे हैं मुझे ऊपर जाता हुआ दिख रहा है bitcoin. एंड डेफिनेटली इस ड्यूरेशन में thirty eight thousand five hundred का लेवल स्पेशल जोन होगा जहाँ पे हमें हाई रेजिस्टेंस मिल सकता है। एंड do remember हम जो हैं अभी इसी जोन के अंदर बने हुए हैं एंड अभी इस लाइन को हम थोड़ा सा और शिफ्ट करें तो आपको देखने को मिलेगा कि हम इस लाइन को थोड़ा सा हम यहाँ पे अगर ब्रॉडनिंग वेज को डाउन डाउन ट्रेंड में जो ब्रॉडनिंग वेज हमारा बना हुआ है वहाँ से हमें बाउंस बैक देखने को मिल रहा है। एंड इस हिसाब से हम जरूर जो है टुवर्ड्स फिफ्टी RSI बढ़ रहा है। ये लेवल अगर ब्रेक करता आने वाले फोर टू एट आवर में तो तो बढ़िया है, तब तो bitcoin का प्राइस ऊपर जाएगा। अगर ये ब्रेक नहीं कर पाता, वहाँ से रेजिस्टेंस मिलता है, तो this time we will fall back below thirty का लेवल वन आवर के चार्ट पे। एंड that means कि हम फर्दर लो क्रिएट कर सकते हैं two four to eight hours के बाद। तो इन चीज़ों पे आपको नज़र रखना होगा। एंड डेफिनेटली अगर हम ये ब्रेकआउट कर जाते हैं तो ये बहुत अच्छा संकेत होगा। फोर आवर के चार्ट पे क्या कह रहा है, आ, अभी भी मामला जो है हम कह सकते हो कल के दिन के जो डिक्लिनेशन, शार्प डिक्लिनेशन के बाद हम इस रेंज को तोड़ रहे हैं, इस रेंज को तोड़ रहे हैं, मतलब कि यहाँ पे कहीं ना कहीं डिक्लिनेशन जोन में है। कंफर्मेशन के लिए हम ऊपर जा रहे हैं, फिफ्टी का RSI वही वन आवर के चार्ट पे जो दिख रहा है वही चीज़ यहाँ पे भी इस जगह पे हमें रेजिस्टेंस मिलता है नहीं मिलता four to next eight hour से लेकर ट्वेल्व आवर के बीच में, इसके ऊपर बहुत कुछ डिपेंड करेगा। जिस हिसाब से शेप बना रहा है there is a high possibilities कि हम यहाँ से डिक्लाइन कर सकते हैं, there is a high possibilities, do remember. RSI अगर मैं बात करूँ स्टोकास्टिक RSI तो जरूर जो है नीचे के जोन में बना हुआ है, तो डेफिनेटली साइडवेज एक्शन में भी प्राइस एक्शन नीचे जाने के चांसेस हाई हैं। बाकी का मोमेंटम इंडिकेटर भी फोर आवर के चार्ट में रिट्रेस होता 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 हुआ नीचे दिख रहा है, तो there is a there is a high possibilities as per different indicators कि हम यहाँ से डिक्लाइन हो जाए। लेकिन कोई भी अगर पॉजिटिव न्यूज़ आता है तो उस वजह से, जैसे रात में डिक्लिनेशन देखने के बाद हमें सब कुछ निगेटिव दिख रहा है अभी, वैसे ही कुछ ऐसा स्पाइक आने के बाद वापस से थर्टी नाइन थाउजेंड के रेंज में अगर हम ऊपर चले जाते हैं तो it will be act as a support. Do remember four hour के चार्ट पे हमारा जो मेजर क्रिटिकल जो रेंज है जो हमें डिक्लिनेशन देगा वो होगा फोर्टी थाउजेंड थ्री हंड्रेड का लेवल, जहां से रिसेंटली अभी हमें फॉल बैक देखने को मिला है। एंड अभी तक हमने हायर लो और हायर हाई मेंटेन किया है। मेरे हिसाब से अगला फोर टू एट आवर्स जो है, ट्वेल्व आवर्स जो है वो उतना अच्छा खास नहीं रहेगा bitcoin के लिए। लेकिन अगर इस ड्यूरेशन में हम अपसाइड मेंटेन कर लेते हैं या फिर साइडवेज एक्शन मेंटेन कर लेते हैं इसी जोन में, तो it is bullish sign for us and probably late evening hours के बाद आपको प्राइस एक्शन ऊपर की तरफ जाता हुआ देखिए। बट ओवरऑल चांसेस वाइज अगर मैं बात करूं, इंडिकेटर वाइज फोर आवर के चार्ट पे, वन आवर के चार्ट पे, तो it seems कि हम यहाँ से रिजेक्ट करते हुए देख रहे हैं थर्टी एट थाउजेंड थ्री हंड्रेड के टू हंड्रेड के आसपास के लेवल। तो इस चीज़ को ध्यान रखना है। एंड डेफिनेटली आज के दिन अगर बाउंस बैक मिलता है तो अपर जोन जो हमें टारगेट जो दे सकता है वो थर्टी एट थाउजेंड सेवन हंड्रेड का दे सकता है। एंड वहीं नीचे जिस हिसाब से डिक्लिनेशन देखने को मिला उस हिसाब से अगर आप देखोगे तो यहाँ पे बाकी के चार्ट पे भी आपको देखने को मिलेगा कि बॉलिंजर बैंड पे हम रिजेक्ट हुए हैं कल के दिन प्रॉपरली। एंड आज के दिन हम आप एक्सपेक्ट कर सकते हो जरूर thirty eight thousand nine hundred eight hundred के आसपास का लेवल अगर बाउंस बैक लेता है, लेकिन उस जगह पे हमें हाई रेजिस्टेंस मिलेगा। लेकिन जो करंट सपोर्ट जोन जो अभी हमने टेस्ट करके आए हैं वो हमारा सपोर्ट है। अभी रिसेंटली जितने दिन देखोगे अगर पिछले एक महीने में तो मैक्सिमम टाइम इस जोन पे हमने टेस्ट किया है। तो डेफिनेटली जिस हिसाब से डिक्लिनेशन जोन है देर इज ए पॉसिबिलिटीज़ कि हम यहाँ से अपसाइड चले जाएँ, लेकिन उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा इस मिडिल लाइन को क्रॉस करना फोर्टी थाउजेंड।
500 के लेवल के अबव क्लोजर लेना। उससे पहले मैं बार बार कह रहा हूँ, उससे पहले एटलीस्ट 42,000 के पहले मैं एक्सपेक्ट नहीं करता हूँ कि bitcoin अभी एक्स्ट्रा बुलिश है इन शॉर्ट टर्म। एंड अगर जिस हिसाब से पोजीशन प्ले आउट हो रहा है, देर इज इट सीम्स कि जो मैंने आपको कहा था कि अगले दो वीक जो है मार्च के भी ख़राब हो सकता है कम से कम, वैसा कुछ पॉसिबिलिटीज़ देखने को मिल सकता है। डोमिनेंस चार्ट की बात कर लेते हैं। डोमिनेंस चार्ट पर भी कुछ वैसा ही दिख रहा है जैसे bitcoin बिहेव कर रहा है। आ, कल के दिन, अभी दो दिन पहले मैंने आपको कहा था कि वीकेंड में हमें अच्छा मूव देखने को मिल सकता है एटलीस्ट ऑल्ट कॉइन्स में, तो वो होता हुआ दिखा। हमने देखा काफ़ी हद तक रिट्रेस लिया और पिछले 72 आवर्स में ऑल्ट कॉइन ने, लेकिन उसके बाद कल मैंने आपको कहा था कि ये इंटरेस्टिंग लेवल है, यहाँ से वैसे उस वक्त जरूर डिक्लाइन होता हुआ दिख रहा था, बट मैंने आपको कहा था कि यहाँ पे 21 EMA एंड हमारा 10 EMA कैसे बिहेव करता है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। डेली चार्ट पे वापस से ये रीगेन करता हुआ दिख रहा है, स्पेशली इवनिंग आवर्स के बाद में आप देखोगे वन आवर के चार्ट पे तो अचानक से जो है सर्ज देखने को हमें मिला, वो इसी वजह से हुआ क्योंकि यहाँ पे आपको बहुत तेज़ी से जो है ऊपर नीचे होता हुआ दिखा प्राइस एक्शन bitcoin का, एंड लॉन्ग का पोजीशन वापस से बना है। जरूर जो है डिक्लिनेशन मोड में भी हमें बीच बीच में रैली देखने को मिलता है, तो कुछ वैसी प्रकार से माना जाएगा। और आने वाले जो नेक्स्ट कपल ऑफ आवर है उसमें इंटरेस्टिंग हो जाता है कि फिफ्टी का RSI जल्दी से हम ब्रेक करें नीचे की तरफ अगर हमें वाकई अच्छा मूव दिखाना। ऑल दो फोर आवर के चार्ट पे I am still expecting कि हम वापस से रिटेस्ट करने के लिए forty two point five zero के आसपास आ सकते हैं, एंड उसके आसपास जो है वापस से हमें अपसाइड का मोमेंटम दिख सकता है। और अगले आने वाले 24 आवर्स में साइडवेज एक्शन भी जो है डोमिनेंस चार्ट को ऊपर की तरफ ले जा सकते हैं, यानी कि ऑल्ट कॉइन में ज़्यादा बेटर मूव बीटीसी पेयर में एटलीस्ट नहीं देखने को मिलेगा। bitcoin के टर्म में अगर चीज़ें देखोगे तो उतना अच्छा नहीं दिखेगा, लेकिन यस bitcoin का प्राइस अगर बढ़ता है डॉलर के टर्म में जो मैंने आपको बताया है, तो ज़रूर ऑल्ट कॉइन जो है यूएसडी चार्ट पे या तो होल्ड करते हुए दिखेंगे या फिर बढ़ते हुए दिखेंगे। बट मेजॉरिटी चांसेस bitcoin की यूएसडी ग्राफ पे कैसे क्या प्ले आउट होता है उसके ऊपर डिपेंड करेगा। तो मैंने आपको अपडेट दे दिया। यहाँ पे ethereum के चार्ट पे कल भी मैंने कहा था, भले हम ऊपर हैं भले हम इस जगह पे हैं, सपोर्ट बनाना बहुत ज़रूरी होगा। सपोर्ट हम डिक्लाइन कर गए, फेल हो गए, आज हम इस वक्त वापस से रीटेस्ट कर लिए हैं ट्वेंटी वन ई में, अभी फ़िलहाल फेल करते हुए देख रहे हैं। तो ज़रूर जो है ये लेवल हमारा zero point zero six seven nine का जो लेवल है वो हमें अच्छा खासा सपोर्ट दे सकता है। और अभी ओवरऑल देखोगे ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट पूरा एक महीना हमने इसी जोन में गुजार दिया। ऑल दो इसे आप क्या कहोगे, इसे आप कहोगे पैरेलल जोन में बना हुआ है, and this need to be break, and जब तक ये ब्रेक नहीं होगा तब तक आपको मेजर प्राइस एक्शन नहीं देखने को मिलेगा। डेफिनेटली अगर डेफिनेटली अगर ये ऊपर की तरफ ब्रेकआउट होता है तो आपको एक्सपेक्ट करना चाहिए कि RSI लेवल पे हमें जो आराम से 75 76 के लेवल तक जाता हुआ दिख जाएगा ethereum आने वाले डेज में। लेकिन जब तक ये ब्रेक नहीं होता, जब तक ये 55 के अबव क्लोजर नहीं लेता बैक टू बैक, तब तक ये कहना बहुत ही जल्दबाजी होगी। And specially bitcoin do and die situation में अभी करंट पोजीशन पे बना हुआ है। एंड डेफिनेटली बाकी चार्ट के हिसाब से आप देखोगे यहाँ पे सपोर्ट जोन पे डेफिनेटली जो है bitcoin का बना हुआ है सपोर्ट, एंड ये सपोर्ट लाइन पे अभी फिलहाल ग्रीन कैंडल बना रहा है। कल का जो क्लोजर था वीकली कैंडल वो भी ठीक सपोर्ट लाइन के ऊपर था। तो ये जो है रेंज, ये रेंज अगर bitcoin को थोड़ा भी पुश करता ऊपर तो ज़रूर वापस से 44,000 की तरफ पुश कर सकता है प्राइस को, लेकिन वहाँ से एक डिक्लिनेशन bitcoin को वापस से 35,000 के बिलो ले जा सकता है। तो आ, मैंने आपको कहा भी था कि 38,000 के नीचे जाता है तो हाई पॉसिबिलिटीज़ बन जाती है। फिलहाल ज़रूर जो है bitcoin वापस से जो है उसी जोन में आ, आता हुआ दिख रहा है, 37,800 के आसपास ट्रेड कर रहा है, लेकिन बहुत अर्ली है। मैंने अभी आपको वन आवर के चार्ट पर जो भी बताया वो काम करेगा। तो आने वाले आवर्स में आज है मंथली क्लोजर, डेफिनेटली मैं ट्रेडिंग से दूर रहने के लिए बार बार बोल रहा हूँ पिछले तीन चार दिनों से, specially monthly closure near by आते आते, तो यहाँ पे आपको मेंटेन रखना है वो चीज़। एंड अब मैं आप लोगों के लाइव क्वेरीज लेने के लिए तैयार हूँ अगले पाँच दस मिनट में, आ, तो आप लोग ज़रूर जो पूछ सकते हो live queries and definitely interesting रहेगा कि शाम में इवनिंग के वक्त वक्त जो है जो भी हमें बातचीत सुनने को मिल रहा है उस पर क्या प्रोग्रेसिव मूव रहता है। ओवरऑल ऑल दो जो चार्ट वाइज आप देखोगे तो 200 hundred E M A line S and P 500 पे हमें रिजेक्शन दे सकता है, पॉसिबिलिटीज़ बना हुआ है। तो इस चीज़ को आपको मेंटेन रखना है, ख्याल रखना है। और अगर यहाँ पे कोई भी किसी भी प्रकार का डिक्लिनेशन देखने को मिलता है तो वो bitcoin को वापस से उस रेंज में ले जा सकता है 35,000 के बिलो। ये चीज़ माइंड में लेके रखना, क्योंकि हमने एक इंपॉर्टेंट लेवल 38,200 का लेवल ब्रेक कर दिया है। तो गाइज अगर आप लोगों के क्वेरीज हैं तो क्विकली से पूछ लो, मैं अगले फाइव टेन मिनट्स यहाँ पे हूँ। मीनवाइल मैं जब तक आप लोगों के क्वेरीज आते हैं तब तक मैं दूसरे चार्ट पे आपको कुछ अपडेट जरूर देना चाहूँगा, सो that हम बाकी के चार्ट्स को भी जो मिस करते रहते हैं वो जनरली हम देख ले। तो यहाँ पे मैं देखना चाहूँगा कि फियर एंड ग्रीड इंडेक्स क्या कहता है। तो फियर एंड ग्रीड इंडेक्स की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको दिखेगा कि crypto का फियर एंड ग्रीड इंडेक्स काफ़ी दिनों से काफ़ी दिनों से हम बॉटम लेवल पे बने हुए हैं, एक्सट्रीम फियर कंडीशन में है। And this is this is the level जहाँ से हम वापस से नीचे उसे ऊपर नहीं जा पा रहे हैं। ज़रूर अभी रिसेंटली हमने अगर देखोगे तो ऊपर जाते हुए देखा 44 के आसपास, 46 के आसपास अभी दो दिन पहले, बट अभी भी हम जिस लेवल पे डिक्लाइन हुए हैं वो हमें हायर लो मेंटेन कर रहा है, जो कि अच्छी बात है। और यहाँ से हो सकता है अगला दो तीन दिन हम इस जगह पे रह सकते हैं वर्स्ट के सिनेरियो में, लेकिन अगर यहाँ से हमें वापस से पुश करते हैं फियर एंड ग्रीड इंडेक्स में अबव की तरफ, तो इट मीन्स कि कंफर्मेशन मिल जाएगा हमें हायर लो और हायर हाई का। एंड नेक्स्ट जो पुश वापस से डाउन होगा वो ज़रूर जो है इस लेवल से अबव हो सकता है एंड डेफिनेटली वो 41 के रेंज में रह सकता है। लेकिन फिलहाल अभी जो रिसेंटली हमने देखा था अपसाइड वो 50 के आसपास था, तो अभी काफ़ी अर्ली है। अभी हमने वापस से रिजेक्शन देखा जो कि हमें एक्सपेक्टेड एक्सपेक्टेड था कि मंडे के आसपास ऐसा कुछ हो सकता है। एंड डेफिनेटली यहाँ से ऊपर की तरफ कैसे प्राइस एक्शन बिहेव करता है उसके हिसाब से डोमिनेंस चार्ट कैसे हायर लो और हायर मेंटेन करता है वो बहुत ज़रूरी है। ये अगर हो जाता है तो डेफिनेटली वापस से प्राइस एक्शन जो भी मैं आपको bitcoin के चार्ट पे बताता हूँ वैसा कुछ आपको देखने को मिल सकता है। यहाँ पे जो है क्वेश्चन आ रहा है कि क्योंकि इथ की सप्लाई तो बहुत ज़्यादा है, आ, क्योंकि इथ की सप्लाई तो बहुत ही ज़्यादा है, दस साल की होल्डिंग के लिए bitcoin अच्छा होगा या इथ? देखो Bitcoin, do remember bitcoin is the main asset जो कि इस cryptocurrency इंडस्ट्री को आ, कह सकते हो नींव है, ठीक है। यानी यहाँ पे जो भी ट्रेडिंग होता है bitcoin के पेयर में मैक्सिमम होता है, इस चीज़ को माइंड में रखना। यूएसडीटी पेयर तो बाद में आया, bitcoin पेयर पहले आया, पहली बात। दूसरी बात, आप भी, आपका भी फोकस होता है bitcoin बढ़ाना, तो इस चीज़ को माइंड में रखो। तो bitcoin का Fundamental इसीलिए है क्योंकि आज एक करेंसी बिहेव करता है, आज एक एसेट बिहेव करता है, इस वजह से। ethereum का सप्लाई जोन जो है अब वो अलग सिनेरियो हो गया। अब यहाँ पे ethereum 2.0 आ रहा है। डेफिनेटली ethereum जब फोर थाउजेंड से वापस से डिक्लाइन हो रहा था, मैंने आप लोगों को कहा था कि यार मुझे अभी ethereum अच्छा नहीं दिख रहा है, लेकिन आप अगले दस साल की अगर होल्डिंग की बात करो, Ethereum will give you more percentage than Bitcoin. This is the reality, this is the reality. Ethereum is going to perform, मतलब in terms of percentage return Bitcoin से ज़्यादा देगा अगर आप उस तरीके से देखते हो चीज़ों को। लेकिन अगर आप प्राइस एक्शन में देखते हो तो ethereum अभी bitcoin को बीट नहीं करने वाला है, क्योंकि आपने जैसे बताया सप्लाई जोन उसका ज़्यादा है तो डेफिनेटली वो ज़्यादा है, लेकिन यूज़ केस भी ज़्यादा है। DeFi सारे ethereum के ऊपर मैक्सिमम, जितने भी आपको एनएफटी दिख रहे हैं मैक्सिमम ethereum, जितने भी आपको smart contract maximum use case use cases जो इंट्रोड्यूस हो रहे हैं मार्केट, वो ethereum नेटवर्क। तो ethereum का Fundamental बहुत स्ट्रॉन्ग है। ethereum 2.0 आने का स्पाइक नहीं आया, जो स्पाइक था अर्ली डेज में आया था, उसके बाद से अभी तक हाइप नहीं बना है। तो ethereum 2.0 इसी साल लॉन्च होने वाला है, उसका भी हाइप बनेगा, तो इस वजह से भी ethereum इमीडिएट शॉर्ट टर्म में आपको बेटर करता हुआ दिखेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन टेन ईयर में ओवरऑल आप देखोगे तो bitcoin जरूर हो सकता है दस लाख डॉलर चला जाए, पंद्रह पंद्रह लाख डॉलर चला जाए, that is different thing, but Ethereum percentage के टर्म में बीट करेगा। जैसे पिछले पाँच सालों में या पिछले अभी तक जो चार सालों में बियर रन से अभी तक का आप देखोगे परसेंटेज में रिटर्न, तो ethereum ने bitcoin को बीट किया है, इसी तरीके से आगे भी बीट करेगा। एंड do remember bitcoin धीरे धीरे स्टेबिलिटी की ओर सबसे पहले बढ़ेगा, देन बाकी के एसेट। तो अभी दस साल का अगर पर्सपेक्टिव लेके चलते हो तो yes Ethereum will perform better, but yes do remember Ethereum तब एग्जिस्ट करता है जब bitcoin एग्जिस्ट करता है। तो bitcoin की प्रायोरिटी लो नहीं करना है, इसलिए क्योंकि Bitcoin is like a blue chip, ठीक है। अगर ethereum, अगर आप bitcoin को गोल्ड मानते हो तो ethereum को आप सिल्वर तो नहीं कहोगे, सिल्वर आप Litecoin को जरूर कह सकते हो, लेकिन ethereum इज़ समथिंग जो उसके उसके बेस पे ज्वेलरीज कहते हैं ना, गोल्ड से ज्वेलरीज जब बनते हैं तो ज्वेलरी के दाम और बढ़ते हैं, तो ethereum वो ज्वेलरी है काइंड ऑफ आप कह सकते हो। अच्छा क्वेश्चन था, Fundamental से रिलेटेड था, तो आप ज़रूर जो है सप्लाई भी जो है अब धीरे धीरे उसका जो कट ऑफ है वो बढ़ता जा रहा है। एंड अब जो पहला माइनिंग का कॉन्सेप्ट था वो भी खत्म होने वाला है ethereum 2.0 से, तो बहुत कुछ इंटरेस्टिंग होने वाला है। I am sure अभी बहुत कम लोग जुड़े हुए हैं एंड क्वेश्चंस भी आपके नहीं हैं, इट मीन्स कि आप लोग सीरियस हो कि ट्रेडिंग अभी नहीं करना, नहीं तो मैक्सिमम लोग ट्रेडिंग परस्पेक्टिव से ही क्वेश्चन पूछते हैं एंड that is very good decision अगर आप इस आज के दिन को एटलीस्ट स्किप करते हो, क्योंकि सेकेंड मार्च के बाद से एटलीस्ट चीज़ें नॉर्मल होते हुए आपको दिख जाएगी। फ्यूचर के चार्ट पे जो भी चीज़ें होना था वो तो मैंने आपको पच्चीस तारीख को ही कहा था कि उठा पटक होगा, वो हुआ भी, आपने देख भी लिया। उसके बाद मंथली क्लोजर मैटर करता है, वो भी हम देख ही रहे हैं डेफिनेटली। अभी फ़िलहाल जो आज का क्लोजर डिसाइड करेगा कि मंथली क्लोजर कहाँ पे मिलता है, तो ये इंटरेस्टिंग होगा कि हम क्या ग्रीन लाइन बनाते हैं, ग्रीन कैंडल बनाते हैं या फिर रेड कैंडल। बहुत मामूली सा फ़र्क है। ओपन हुआ था thirty eight thousand four eighty three dollar, यानी इसके ऊपर कहीं पर भी जाता है मंथली कैंडल हमारा ग्रीन बनता हुआ दिखेगा। मोस्ट प्रोबेबली जिस हिसाब से आज का दिन इंटरेस्टिंग है वो इवनिंग आवर्स हमारा डिसाइड करेगा कि हम अल्टीमेटली ग्रीन कैंडल बना रहे हैं मंथली या नहीं बना रहे हैं। तो इस हिसाब से आपको मेंटेन रखना position. And do remember, trading करने से अगले 24 आवर तो बिल्कुल ही बचो। मंथली क्लोजर है आज, जो जो भी वीकेंड, जो भी हमारा ये मंडे का मूव होगा वो डिसाइड करेगा आने वाले दो तीन दिन में हम कैसे बिहेव करेंगे इवनिंग आवर्स में। तो इस चीज़ को आपको ज़रूर नोटिस करना चाहिए, आ, तभी आपको जो है आइडिया मिलता रहेगा कि आ, कैसे क्या पॉसिबल सिनेरियो बन सकता है इस वीकेंड आते आते। तो इस चीज़ पे नज़र रखना। एंड एक चीज़ और हाईलाइट करना चाहूँगा, डेली चार्ट पे bitcoin जो है ज़रूर ऊपर जाता हुआ दिख रहा था। यहाँ से जब ऊपर गया था मैंने आपको कहा था ट्वेंटी का लेवल बहुत क्रिटिकल होगा, लेकिन वहाँ से ऊपर जाने के बाद थर्टी फोर के आसपास हमें डिक्लिनेशन देखने को मिला है डेफिनेटली, जो पिछले ट्वेंटी फोर आवर में प्राइस एक्शन हुआ उसकी वजह से। इट डजेंट मीन कि ये नीचे चला ही जाएगा, it doesn't mean, it means कि ये नीचे आ सकता है, ट्वेंटी के आसपास सपोर्ट लेके फिर से बाउंस बैक दिखा सकता है। ऐसा पहले भी कई बार होता है, लेकिन इक्वली चांसेस है कि वो नीचे भी चला जाए। काइंड ऑफ जैसे हमें देखने को मिला था इस जगह पे, आ, आपको दिखा दूं अगर इंसिडेंट, तो यहाँ पे आपको दिखेगा कि वापस से डिक्लाइन होता हुआ हमें दिखा है, नीचे चला गया। तो इस तरीके का पोजीशन भी बनता है और कई बार इस तरीके से भी बिहेव करता है कि हम ऊपर जाते हैं फिर नीचे आते हैं फिर बाउंस बैक दिखा देते हैं। तो दोनों सिनेरियो पॉसिबल है, बट अभी सिनेरियो में मैं यही कहूँगा कि सबसे इम्पॉर्टेंट है कि आने वाले जो आवर्स हैं उसमें कैसे बिहेव करता है bitcoin, उसके हिसाब से डिसाइड होगा कि आने वाले वीक में कैसे बिहेव करता है। मार्च का मंथ मैंने आपको बताया, ये मंथ का क्लोजर जो होगा वो डिसाइड करेगा, और ये मंथ का क्लोजर अगर हम कहीं पे भी थर्टी एट थाउजेंड के ऊपर या थर्टी नाइन थाउजेंड के ऊपर लेते हैं तो अच्छा माना जाएगा। इसके बिलो लेते हैं तो आने वाले दो या तीन हफ्ते और हमें इसी रेंज में प्राइस एक्शन झूलता हुआ दिख सकता है। फिलहाल के लिए मैं ये कहूँगा, बाकी जब मंथली क्लोजर होगा तो मैं डेफिनेटली आप लोगों को बताऊंगा। रोहतास सोनी जी बोल रहे हैं सर आपके रोज़ टीए वीडियो का बताया सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस से ट्रेड लेकर प्रॉफिट ले रहा हूँ, बट मैं डेली दो से पाँच परसेंट प्रॉफिट लेना चाहता हूँ, क्या ये पॉसिबल? बिल्कुल पॉसिबल है, लेकिन सब्र करो रोहतास सोनी जी। मैंने शायद आपने अभी दो तीन दिन पहले भी मेरे से पूछा था, I am not sure आपका क्वेश्चन था किनका था। अभी आप प्रॉफिट लेना तो सीख जाओ, आदत बना लो। वो कहते हैं ना, शेर को ना खून का वो जब तक वो नहीं मिलता ना टेस्ट, तब तक वो शिकार के लिए नहीं, वो भूखा नहीं होता, राइट। तो एक बार इसको आदत तो बनाओ, अपना जीतने की आदत तो डालो। फाइव परसेंट क्या टेन परसेंट भी डेली कर पाओगे। सबसे पहले सीखो कि वन परसेंट डेली कैसे बनाए। वन परसेंट अगर बना लिया ना तो आप कुछ भी बना सकते हो, ये मैं लिख के दे सकता हूँ आपको। वन परसेंट में एक्यूरेसी बढ़ाना हो, वन परसेंट का एक्यूरेसी बढ़ गया ना तो आप डेली बेसिस पे टेन परसेंट भी बना सकते हो। पॉसिबल है, वेरी मच पॉसिबल। अगर वन परसेंट पॉसिबल है तो टेन परसेंट भी पॉसिबल है। ऑब्वियसली रिस्क रिवार्ड उसी हिसाब से हम करेंगे, लेकिन सब कुछ डिटेल में खोलूंगा, सब कुछ बताऊंगा, गाइड करूंगा, दिखा के करूंगा, डेमो दिखा के करूंगा। और कुछ चीज़ें जो होती हैं यूट्यूब पे ओपन मैं नहीं कर सकता हूँ, उसका लिमिटेशन है क्योंकि हर एक पर्सन का अपना बैकग्राउंड होता है। तो थोड़ा सा सब्र रखो, मैं कह रहा हूँ आदत बना लो जीतने की, आदत बन गई ना जीतने की तो ट्रेड लेने की आदत पहले आता है कि उसमें ट्रेड लेते ही आपको आदत नहीं आ जाएगी ट्रेडिंग लेने की, आपका इमोशन आपका काम करेगा बीच बीच में, तो उसके ऊपर जीतना सीखो छोटे छोटे ट्रेड लेके। सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस बिल्कुल प्ले आउट करता है। And thank you for the feedback. And मेरा टी अगर आपको काम कर रहा है, हेल्प कर रहा है डेली बेसिस पे, तो डेफिनेटली दो से पाँच परसेंट कैसे जाना है ये भी मैं बता दूंगा। एंड दूसरी बात एक चीज़ बता देता हूँ, देखो मैं ज़रूर कहता हूँ थ्री परसेंट डेली से इतना से इतना हो जाता है, लेकिन मैं एक टारगेट बेस कहता हूँ कि वन ईयर में इतना हो सकता है। लेकिन आपको पता है कि आपका पोजीशन क्या है। आज से एक साल पहले आप अगर नहीं करते थे, यानी बिल्कुल ब्लैंक थे, आज आपने स्टार्ट किया, पहला कदम रख दिया ना बॉस, रख दो, भले ही हाफ परसेंट बना रहे हो, भले ही एक परसेंट बना रहे हो, बनाना सीख लो पहले। मैंने आपको बोला ना परसेंटेज तो बन जाता है, वो बहुत आसान है बनाना। पहले कि वो हाफ परसेंट या वन परसेंट बनाना, जीतना, उसके आइडियाज़ ढूंढना, अपने कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करना बहुत बहुत ज़रूरी है। एंड उससे भी इंपॉर्टेंट रिस्क रिवार्ड को ज़रूरी है बनाना। वो एक बार बना लिया ना फिर सारे चीज़ पॉसिबल है। एंड दूसरी बात, आपको पता है कि एक साल पहले आप कुछ नहीं करते थे, इस साल आप अपने बेसिस पे ट्रेड लेना सीख रहे हो, थोड़ा सा टाइम दोगे, उसके बाद आप इसको इतना ज़्यादा बना बनाना सीख लोगे परसेंटेज कि आपको फ़र्क ही नहीं पड़ेगा। और डू रिमेंबर, पिछले दो साल पहले आप अगर कुछ नहीं बना रहे थे और आज अगर हाफ परसेंट भी पर, पर डे बना रहे हो तो आप समझो कि हाफ परसेंट के हिसाब से भी लगभग डेढ़ सौ परसेंट तीन सौ दिन का बनता है एवरेज, डेढ़ सौ परसेंट, यानी कि अपने पैसे को डबल से भी ज़्यादा बना रहे हो हर साल। एक एग्जांपल दे रहा हूँ, आई डिडंट मीन कि मैं वो कहने कहने वाला हूँ जो आप आ, कि मैं ऐसा कुछ नहीं कराने वाला, मैं बिल्कुल कराने वाला हूँ, बट थोड़ा सा सब्र रखो। अभी मैंने ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी एक साल के बाद सेट किया, इसके आगे का लेवल भी आपको यूट्यूब पे जरूर लेट से देखने को मिलेगा और कोर्स के अंदर उससे पहले देखने को मिलेगा। एंड वहाँ पे ज़रूर मैं पूरा डिटेल में आपको बताऊँगा कि रिस्क कैसे मैनेज करना होता है ट्रेडिंग में, सो that हम फाइव टेन परसेंट भी मैनेज कर पाए पर डे का। एंड दूसरी बात, अगर आप डेली के यार एक परसेंट नहीं, एक परसेंट बनाना सीख लेते हो ना, यानी तीन सौ पैंसठ परसेंट बनाना सीख जाओगे। एवरेज मान लो तीन सौ दिन में से दो सौ दिन आपके ख़राब थे, दो सौ मतलब ऑलमोस्ट डेढ़ सौ दिन तो अच्छे थे, तो भी आप अपना रिस्क रिवार्ड के बेसिस पे प्रॉफिटेबल रह सकते हो, पहली बात।
दूसरी बात, क्या होगा अगर आप अगर एक परसेंट ही आज के डेट में बनाओ, फाइव परसेंट ना बनाओ तो क्या हो जाएगा? पैसा डूब तो नहीं रहा ना, आपको बढ़ ही रहा ना, पहली बात। दूसरी बात, मैंने आपको बोला ना वन परसेंट बना लिया ना तो टेन परसेंट भी डेली मैं बता दूंगा कैसे बनाना। तीसरी बात कि अगर अगर कोई टारगेट मैं बोलता हूँ कि तीन सौ पैंसठ दिन के हिसाब से ये दस हज़ार रुपये, दस करोड़ रुपये, एक एक करोड़ रुपये, मतलब सौ करोड़ रुपये, अलग अलग लेवल्स अलग अलग कंपाउंडिंग के बेसिस पे आता है, तो वो मैं आपको मोटिवेट करने के लिए बोलता हूँ, लेकिन उसके पीछे जो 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 लिमिटेशन है वो भी हमें समझना होगा, उसमें टाइम चाहिए होगा जब आप उसके निगेटिविटी कुछ समझोगे तब। दूसरी बात, ठीक है, मैंने बोला तीन सौ पैंसठ दिन में तीन सौ पैंसठ ट्रेड लिया, उसका ये रिजल्ट रहा on the basis of three percent या फाइव परसेंट, राइट। क्या होगा वो चीज़ आप अगर दो साल में अचीव कर लोगे? क्या होगा अगर दस हज़ार को आप एक करोड़ बना लो दो साल में? कोई फ़र्क पड़ रहा है आपको? क्यों जरूरी है आपको? और दो जैसे ही तीन सौ पैंसठ को डबल कर दोगे छः सौ दिन का, तो बहुत ही आसान लगेगा। तो हम ना मतलब टारगेट को ना बर्डन नहीं बनाना है, अभी थोड़ा सब्र रखो, एक्यूरेसी पहचानो और अपने जो ट्रेड में सक्सेसफुल हो रहे हो उसको भी पहचानो, उसका भी एनालिसिस करो कि क्यों सक्सेसफुल हुआ, उस दिन ऐसा क्या हुआ कि वो मैंने जो सोचा था वो हो गया। और जो फेल होते उस दिन तो डेफिनेटली एनालाइज करो कि ऐसा क्या हुआ कि जब मैंने ट्रेड लिया तो मैंने एक्सपेक्ट किया था ये और ये हो गया, उसको नोट करते रहो, क्योंकि ये जो लर्निंग है ना ये आपको दुनिया में कोई नहीं सिखाएगा, ये आपको खुद ही सीखना होगा। और ये लर्निंग आपको टाइम के साथ आता है एंड ये लर्निंग आपको बहुत दूर तलक आगे तलक ले जाएगा ट्रेडिंग की दुनिया में, ठीक है। तो इस चीज़ पे फोकस रखो। फाइव परसेंट कैसे पहुंचना बहुत आसान है, हो जाएगा, ठीक है। पहले वन परसेंट सीख लो, ठीक है। सेंड कॉइन का बता दो, एक क्वेश्चन आ रहा है सेंड का। देखो आपने लिखा है S E N D, so it's different, so let me open the S E N D. So I am not sure what is this coin. If you mean to say कि सैंड कॉइन तो that is different. S E N D मैं सर्च कर लेता हूँ। देखो इसीलिए crypto में ना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। सोशल सेंड करके एक नया ऑल्ट कॉइन है आई थिंक, uh, जो कि पाँच सतोशी के आसपास ट्रेड कर रहा है। Circulation supply, total circulation supply जो लिखा हुआ है वो ठीक ठाक कहूँगा। प्रोजेक्ट क्या ऐसा है वो तो अभी वाइट पेपर पढ़ने के बाद ही पता चलेगा, लेकिन जिस हिसाब से लग रहा है सोशल सेंड, इट सीम्स कि स्टीम का ही प्रोजेक्ट है, जिस हिसाब से सिंबल भी है, I am not sure, but आपको अगर आइडिया नहीं है तो आप जरूर पता कर लीजिए। बिल्कुल बिल्कुल ये स्टीम का ही लग रहा है, जुलाई 2018 से एग्जिस्ट करता है, नया ऑल्ट कॉइन नहीं है टोटली यार, ये डेड ऑल्ट कॉइन है। मतलब मैं ये नहीं कहूँगा ये बढ़ेगा नहीं, ऑब्वियसली bitcoin बढ़ेगा तो बढ़ेगा, बट uh, ऐसे ऑल्ट कॉइन में इन्वेस्टमेंट मत करो। ट्रेडिंग के लिए अपॉर्चुनिटी दिखता तो करो, अदरवाइज मैं इन्वेस्टमेंट बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगा, स्पेशली बुल ड्यूरेशन में इस तरीके से जो जिस पोजीशन में हम अभी है। और याद रखना ये वैसा रैंक है, एन ए दिखा रहा है, एन ए वो भी पाँच साल मार्केट में एग्जिस्ट करने के बाद भी, तो यार मैं कैसे रिकमेंड करूँगा। तो don't do the you know investment in these altcoin. Definitely आप ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी दिखता है तो अपने रिस्क के हिसाब से ले सकते हो, बट हाईली रिस्क में रखना। सर क्या आपकी strategy five minutes, one hour, two hours के टाइम फ्रेम में भी प्रॉफिट दे देगी? यस दिनेश वालिया जी, वन डे का जो स्ट्रैटेजी है ना वो वन डे पे ही लगाना, उसको मूव मत करना। फाइव मिनट्स का जो स्ट्रैटेजी है उसको फिफ्टीन मिनट्स और वन आवर के चार्ट पे आप लगा के देख सकते हो। याद रखना इंडिविजुअल ऑल्ट कॉइन का पहले आप प्रीवियसली जो हिस्ट्री है उसके ऊपर अप्लाई करके देखो कितना एक्यूरेसी लेवल मेंटेन हो रहा है, उसके बाद ही एक्ट करो। बट यस फिफ्टीन मिनट्स के चार्ट पे बहुत अच्छा रिजल्ट देगा, फाइव मिनट से भी ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देगा, क्योंकि वहाँ पे परसेंटेज थोड़ा ज़्यादा मिलता है देखने को, बट यहाँ वहाँ पे ट्रेड थोड़ा कम मिलता है। बट वन आवर के चार्ट पे उससे भी ज़्यादा परसेंटेज मिलेगा, बट उससे ज़्यादा आपको रिस्क भी मेंटेन करना होता है। वेट कॉइन इज़ डेफिनेटली मैंने आपको बताया हुआ है पहले भी। So let me go to again on this chart and अगर मैं देखूं वेट बीटीसी का अगर मैं चार्ट देखूं तो wet BTC chart is definitely not in up trend right now. तो अप ट्रेंड में नहीं है तो मैं आपको इन्वेस्ट करने के लिए बोलूँगा नहीं। अप ट्रेंड में जाता हुआ अभी मुझे दिख रहा है इमीडिएटली तो नहीं, बिल्कुल भी नहीं। कंसोलिडेशन मुझे दिख रहा है इसी लेवल पे, जो मैंने शायद दो दिन पहले भी कवर किया था, वहाँ से बाउंस भी लिया, ग्रीन हो गया कैंडल इट सीम्स. बट uh, मैं बोल रहा हूँ कि इसी जोन पे हो सकता है चार पाँच हफ्ते बिताने के बाद ये कंसोलिडेशन जोन में जाए एंड उसके बाद हमें स्पाइक वापस से आता हुआ दिख सकता है, ऐसा कुछ मोमेंटम दिख सकता है। तो यहाँ पे चार से आठ हफ्ते आप अगर रेंज मार्केट में रहना चाहते हो तो ये आपका चॉइस होगा। और याद रखना ये कंफर्मेशन नहीं हो सकता है यहाँ पे भी डिक्लिनेशन मिले तो फर्दर नीचे भी जा सकता है प्राइस एक्शन, लेकिन गोल्डन रेशियो है, there is a high possibilities कि हम यहाँ पे चार से आठ हफ्ते बिता सकते हैं एंड उसके बाद हम अपसाइड मूव देख सकते हैं। तो ये रहेगा एनालिसिस। आई थिंक हम लोग टाइम एक्सीड कर गए हैं, लेट से क्वेश्चन आया बट डेफिनेटली uh, कुछ अच्छे क्वेश्चंस थे। होपफुली ये सारे क्वेश्चंस आपको ऑफलाइन मोड में जब जो लोग वीडियो देख रहे हैं उनको भी हेल्प करे। तो गाइज आप लोगों को वीडियो पसंद आया, मेरा एफर्ट पसंद आया तो जरूर वीडियो को लाइक कर दिया करो, शेयर कर दिया करो एंड uh, कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछ सकते हो। एंड डेफिनेटली गाइज आज हम एक्सीड कर रहे हैं टाइम, तो अब मैं लूँगा आप लोग की क्वेरीज कल के दिन। तो फिलहाल के लिए आज के इस टी वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलता हूँ जल्द अगले किसी वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद।